आप कौन बोल रहा हुआ है जी सद्धाम बताइए और पी आप कैसे हो खेज़कते हो आपया लंद लो जी मैं फुलन मसले के बारे में बूचने हैं आप मौल भी नहीं है आप मौल भी नहीं है या आप मौल भी नहीं है त्यारी के दिवाधु ये आ कि आप तो रहे हैं कि मैं इस सुरहे हों कि माई तब जैना ये है लिए अधिक ये श्येgs कुस्का फुरत को नहीं हो बाहिजाया हैं भी नहींद अदर भी इस हने कि कुछ से आप लोगों को जवाब दे रहे हो ख़ूँ आप लोगों को जवाब पर दोगन की फिर्के से तालूग रखता हूं, मैं पहले भी मोलना से बात करने की कोशिश की है, लेकिन किसी मोलना से बात नहीं है, हम अले हदीस हो अल्मा हैं, तो मजे आपका किसी नंबर दिया है इदी, तो मैं पहले हदीस होना जाता हूं, सहली बात तो यह है, दूसरी बात यह है कि मुझे कुछ थोड़ा मसले के बादे में बताएंगे, जो अच्छा होगा थोड़ा मसले कोच रहा हैंगे, भई मसले बताना, आदे में दीन का दाम है, मुक्तियान का दाम है, अब हम लोग तो भई आप सुवआज में छोटे, हम लोग को कुछ नहीं आता जाता, हम लोग तो जो सीखते हैं, वह बात लोगों को बता जएते हैं, आप बसमझ रहे हैं, आप अपना मसला बताइए, अगर हम को मालूम होगा तो इशालला पक्का बताएंगे, छुपाएंगे, नहीं कुछ जा तो आपको इसी बात है ना हम ने आपके रोर्ण कर वार पगर सुनी आप सुनने में देख्वें में बोलने में आप ऐसे लग रहे हो गिस्ट कर तो आपको पता ही होगा ऐससी बात नहीं है हाँ वही मैं पूछ रहा हूं तो इसलिए मैंने ना जी तो कोई पूछना तो नहीं चाहता था लेकिन मैं अहले हदीश में आना जाना यह सब कुछ नहीं है अगर आप कुरान और सही हदीश को अमले सहाबा के साथ से फॉलो करने की कोशिश करेंगे आटोमेटिक आप अहले हदीश हो जाएंगे उसके लिए आपको कोई मतलब करना है अब समझ नहीं दोबारा इमान में कबूल करना है अहले हदीश क्या है अहले हदीश तो कॉल्टी यह कोई फिरका नहीं है आप समझ रहे हैं यह कॉल्टी जो लोग कुरान और सुनत को मानते उनको अले दिश कहते हैं शॉट पॉम में तो एक वी उनकी पहचान है बस इसमें आपको जो अधी मैं अधो मं- से अंदर रहना आंसा दो टेम तो थी के अंदर कांश्वन घूना त्रैस आадला पाकिस्तान न हाभ्य राजिस्तान अहें राजिस्तान घुटा है निंदिया राजिस्तान जी बताए अमशना बदीए कर मालों होगा petty नहीं मालूम होग तो मेरी शादी एक बरहलवी मसलक में हुई है, जो कि हमारे रिष्टेदार वगेरा हैं जी, आप पहले बात सुनो गोर सी जी, तो मेरे तो सुसोर है, वो एक बंद बरहलवी है, जो एक साला जी है, वो भी बरहलवी है, क्योंकि वो बोल है, मीन वंख साथी एक मरेली मसलच में हुई जो इधर अजमेर जाते हैं मुझे उससे कुछ लेना तो नहीं है गोषके वजह यह के जो मेरे सासोजी है मेरुस चाहते जाते हैं मैंने कहीं तैसे मंणा करने की बहुत कोशिची है तो वो कहते हैं नहीं मारी नवीजी जाएगी हमारे साथ जाएगी, यो मेरा हम大 को ही यह the Yehoj Frati Cekहता है, भी स में कहता है, क्योंकि Izhuk बातुने का, कोई बात नहीं करता नाronics कि यह ने वह साथ गहाँ जाने सी político मना नहीं किया है, से अज़दा करने है सि हुआ हमारे अज़ difficult दिया हराम तो मैंने मेरे इबी को हो एक का है उभी हमारे लिए आराम है। फिर निए क्षिके का वहे आराम है। तो किसी Черłem गलाक का ऊप रीओ याराम है। скаж तो कहता हूं भई अगर तुमको नमाज देही तो मैं साथ में बढ़ाऊंगा नमाज आपको नमाज बढ़ाऊंगा लेकिन ये काम मत करो की ओनते नहीं आप इसमें थोड़ा बताओं मैं गर्मे उन्हें गर्मे जाता हूं अब खाना फबलेसियन एकिन नखिर जैसे कीर बंदी आाद दिया, बिया ठिवा घर में, एक गला भी रखा हुआ पैसो वॉला, जो भी काम करते हैं था को पहंसे बाद मी बाद हमेले चाज़ हुई था जार में अघर ना नहीं य। ए लिए ना एक मेंग चाहा भी मेरा रचOS में को कि अधर में गार्जा दो कि अधर खाना हुआ हुआ है तो मैंने भी आदर नाम का लगाना है're जो भी अधर पादे के नाम का लगाना हुपा वे फुट करा लगाके लिए लिए खर्ल मेरे मुझे प्रेली-निगा थे ते दिया निया कि मैने पहले दो एक गय्मिला इस से हुआ मेरे साथ मेरे साथ मैने एंभून से फर से विए बêuग ऑई बे रेली हैं कि उन्होंने मेरे सुर जी को कanha यह कैसी हिं कैसा है? तो हमारा दामाल पहले खाना खा चासा है? बाद में अंनोग खाते हैं अमने कचते हैं मेरे भाजय गाना नहीं थे कि अब जो आपनी मर्जी है। उसके बार मेरा सेटर में मुझे घर से रोख दिया है। मुझे का बई तुम मत आया करो इगर। मैंने मेरे बीवी को का आया है। तुम भी मत जाओ अगर अगर मुझे रोख रहे हैं तुम भी मत जाओ। क्योंके ये मत भी मत जा अगर मत जाओ कुछा है। वालो जेसे हैं। मैने बीवी को रोका दी तुम मेरी बीवी तुम मान ऑबाब कर साओ। अमने का कोई बात ने ऑना किके पास जो विख जा पर उलाकर कि पस जाओ तुम कुछ नहीं। इसलिए अगर आपको मसलह पता है तो मुझे बढ़ा भी ये नहीं पता तो जी कोई बाद में नए तो इसमें निक्कत क्या है जी अगर वोजो से जाती हो अगर और रगांर पे जाती है जैसे कमर प्रस अज़सों जक्रव시면 करना है कि आपकी पूरी बात सुनी ठीक है अब देखिए आपका जो मसला है वो बिल्कुर टेड़ा मसला है ठीक है इसमें जो चार पॉइंट है वो चार पॉइंट है में आपके ठीक पैड़ी चीज तो आपने शादी से पहले भाई अपनी बीवी में मैं उसका इमान उसकी दीनदा आपने देखी नहीं ठीक अब आप भाई पस्ता रहें अब पस्ता रहें ठीक दूसरी चीज यह कि उसका पस्ताना नहीं हुआ मुझे क्यों कि मैंने का या रहा है सब्सक्त सही हो जाएगा इंशालला कि मैं जो बिल्केशने मैं तालूप रखा जाजी इन्होंने ता उतर मुझेल नहीं है पुछ आज सोहर की इतात करना चाहिए आप समझ रहें लेकिन बात यह है कि आपकी बीवी आपकी इक्तियार में नहीं है ठीक है भई हदीस में आता है कि शोहर की इतात करना चाहिए आप समझ रहें अल्ला और अल्ला के नभी के बात अगर उसकी शादी हो गई तो शोहर की इतात उसको करना है अगर आप उससे कह रहें कि अपने माई के मत जाओ तो उसको नहीं जाना चाहिए हाँ अब हाला कि औरत है अ तो यही माबाप तुम्हारे तुमको एक भी नेकी नहीं देंगे, आप समझेंगे, भाई वो हशर के मैदान में नफसी-नफसी का अलम होगा, कोई किसुको अपनी एक भी नेकी नहीं देगा, भाई बाप अपने बच्चों को नहीं पहचाए नहींगा, उम्मा अपने पूचेगा कि हम काम्याब हो जाए, हमारी पकाद नहीं पकाद नहीं हो जाए, ए लाह हमको बचा ले, ए लाह में माफ कर दे, किसी भी तरीके से उमको बचा बचादा कर दे, तो यहां पर यह अब असल में यह आपने इस च्टार्टिंग में उनको देजी छोट, अब इस दरगा गए, तो आपने देखा कि भाई वो शजदा कर रहे हैं, पाइसा मैं तभी करना करता है, मेरा ससूर है, वो देखे गया, मुझे जानके लेके गया, मुझे का एक सुरू के चलना पड़े है, हाँ, मैं तमस सकता हूं साथ, भाई क्यों नहीं टाल सकते मेरे, अभी आ आईसी जगा हमें जाने ही जाइनी शाएए, जहां पर लॺ के दीन के साथ खेर हो रहा हूं। अब विचारा मरा हुआ है अब वो नेक था बत था अल्ला बैतर जानता है उस पहली चीज़ तो उसके उपर सजदा करके फायदा क्या और यह जो बरेलवी मसलक है बरेलवी मसलक में तो खुद उतरा हुआ है कि कब्रों पे चादर चड़ाना मनलत जब तक एक चादर पूरी भट ना जाए मित्ती में मिल ना जाए तक उसके उपर दूसरी चादरें न डालो कबर के उपर एंग्जेट अगर बत्ती ना जलाओ कबर के उपर सजदा ना करो और तो कब्रों उपमजारों पे जाना भाई ये हराम है मना है तो उनसे कहिए कि अगर आप बरेलवी हैं वाकई आशिक नभी हैं ठीक है नभी के आशिक हैं तो आशिके रसूल का कम से कम फर्श्त दो अदा कीजिए अल्लाह के रसूल कह रहे हैं लाह किसी का सजदा नहीं है वो पीर बाबा ह के तालुक से आता है कि अल्ला के नभी की जो भी मतलब वो बेटी थी ठीक है फात्मा रजी अल्ला अन्हा वो अली रजी अल्ला अनू से बिना पूछे अपने वालित के वहां आ जाती है अल्ला के नभी के पास कि अल्ला के नभी जैसे देखते हैं वो पूछते हैं अली कहा ह तो वो कहती है कि नहीं मैं अकेली आई हूँ, तो अल्ला के नभी कहते हैं कि वापत जाओ, पहले अपने शोहर से पूछ कि आओ, अगर वो तुमको कह रहा है, आने कली तो आओ, वन्ना वापत जाओ, तो ये हमारे अल्ला के नभी हैं, अल्ला के नभी कह रहे हैं, शोहर की त और का नाम लिया गया अगर खाना हो अब उसमें बहुत सारी चीज़े है मरलब वो मुर्दार गोश हो खून हो और अल्ला के अलावा अगर जिस खाने पे किसी और का नाम लिया गया हो तो वो खाना हमारे लिए हराम है अब फातिया किसके नाम की हो रही है फातिया कभी मरला वो पिराने पीर के नाम हो रही है कभी जाफरे सादिक के नाम के हो रही है कभी मरला भाई वो ग्यारवी की फात्वा हो दिये कभी तेरवी की फातिया हो रही है और फातिया पहली जिस तो करें क्यों अल्ला के नभी भाई, हमाँ तो सीधा दावा है, आशिक रसूल हो ना आप, तो अल्ला के नभी कैसे खाना खाते थे, अल्ला के नभी खाना खाने से पहले पते थे, बिस्मिल्ला, आप समझ रहो, तो हम बिस्मिल्ला बोल के हम सुकून से खाना खा लेंगे, लेकिन अब आद वह रहना को थाने आजिए को यह आजने पेदा काईढ मेशल्य साथ भी जी कि दीदे जाना कोई रिणे जया मेशला कि कि अभी नुद्रत द के गईण, इस लाध कोई हुना जो रागं drin आthे के अलगे कम अब साहिए उसके दो क्या हुआ है निक Eliya आखिरू ये साबित है बस हमको इतना करना है अब आतिया देना अफला करना कुरां कुरॉण परना अची बात है आव अलम्दुल्ला सुबा पढ़ो रात पढ़ो देन पढ़ो कहीं मनों वह सफर में पढ़ो उसकी मनाई नहीं है लेकिन उस तरह ना परो जिस तरह अल्ला के नभी ने ना तो कभी पढ़ने की तालीम दी और ना कभी हमारे सहाबा ने पढ़ा आप समझें कुरान का मन माना इस्तामाल भी नहीं करना है अल्ला-वजरत पाता है तो अल्ला हजरत का नाम करना है तो उन्चाप पोचिए ना कि मेरे आप के लिए अफजल कौन है आप आशिक किसके हैं आप आशिक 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 तो अलाम्दुल्ला माल लेंगे, अल्ला के नभी से कोई हट के बात कर रहा है, अपनी अकल दीन में खोस रहा है, तो भाई, तुम अपने दीन पर हो, अपने दीन पर है, अब सवाज ये परदा होता है, कि आपकी बीवी पहली चीज तो आपके कहें में नहीं है, ठीक है, अपने देखिये, उससे आप कहिए कि कुछ भी उसको प्यार से समझाइए, यहां बेबी जानू, और तुम क्या करती हो, बताओ, यहां पर जाती हो, सजदा करती हो, यह नहीं सही है, भाई, हम चाहते हैं कि हम जन्नत में जाएं, तो तुम भी मेरे साथ जन्नत में आओ, ब दुनिया में भी, जन्नत में भी मेरे साथ रो, तो उसको प्यार से समझाइए, प्यार से ना माने, तो हल्की मार से समझाइए, लेकिन हल्की मार कैसे होगी, कि उसके चेहरे पर ना मार यह, आप समझे है, देखे, मार का भी तरीका हमारे अल्ला के नभी ने बता दिया है, क अगर वो उसके बाद भी नहीं मान दिये तो फिर अपना बिस्तर अलग कर लो ती उसे नाराज हो जो के दो कि नहीं भाईया आप तुमको जब अल्ला की ही परवान नहीं है अल्ला के दीन के तुमने मजाग बना रखा है कुरान के आयतों को खेल बना दिया है तो अब हम तु अलग कर लो हम इसके बात भी नहीं मैंती इस तो तो उसके हाथ का खाना मत खाऒ आप अपना होटल से ली हो क्योंकि बीवी सब कुछ मैं आपको राय नहीं दे रहा हूं कि आप अपनी बीवी को छोड़ दो, लेकिन ये शरही बुनियाद है, अगर आप चाहें, आप समझे रहे हैं, अगर आप चाहें, तो उसको आप छोड़ भी सकते हैं, क्यों? क्योंकि वो अल्ला के दीन के साथ मजाग कर रही है, और अल्ल वाले दीन कोई कूछ नहीं जवाब दे पाएगा, अभी दुनिया में जिन्दा हैं, पता नहीं कितना जिन्दा हैं, आज मौत आ जाए, कल मौत आ जाए, क्या हो जाए, उससे मदलब नहीं, उसको बहुत प्यार से, इत्मिनान से समझाईए कि देखो, तुम अपने की तरफ जो तुम में और हम में एक सी है, तो बरेल्वियों के यहां भी क्या है, भाई वो भी कुरान को मानते हैं, वो भी अल्ला के नभी को मानते हैं, एले अधिस में क्या है, एले अधिस भी कुरान को मानते हैं, अल्ला के नभी की बात को मानते हैं, तो ये उनको जो सेम मदद मांगते हैं ये यह हम तो नहीं कह रहे हैं यह तो आपके आला हज़त कहे रहे हैं कि हम तेरी ही इबादत करते तुस्रीं मदद मांगते तो भाबा के पास पास को हम फ़सर मांठा टेकने का आप समझ रहें दावत प्यास्ते दीजिए एकूब शि्धिक है और जो मेरे माहल होगा आपकी मरला जो भाई वो सचुराल है वहां प्रॉरा महूल हमको लग रहा है इसी टाइप का होगा बरेल्वी टाइप अठीग है अच्छा बरेल्वी लोग क्या है बरेल्वी में एक इसका है आपको हमको दरोगा नहीं बना के बेजाए मत छोड़ देजिए उनको अल्ला के उपपर आप देखे आप अगर अगर अपनी बीवी जो आपके मार्थियत है आप अगर उसको कंट्रोल मतलब वह कर पा रहे हैं तो ठीक है नहीं कर पा रहे हैं तो फिर भाई अब आगे आपक आपको कुरान से खेल करने पर ना मारा ना उसने डाटा ना उसने हमसे नाराज हुआ ना उसने हमाई हाथ का खाना चोड़ा ना उसने हमसे बिस्तर अलग किया उसने मेरे साथ कुछ नहीं किया आप सब कुछ कर लिजिए उसके बावजूद अगर वो नहीं मानती तो उसका हाल है, तो अल्ला ताला उसका हिसाब लेगा, आप उससे बरी हो, ठीक है, अली रजी आल्ला अनु फर्माते हैं, कि अल्ला ताला जिसको इस दुनिया में ही जन्नत देने का इरादा कर लेता है, आप समझ रहें, अल्ला ताला जिसको जन्नत देने का इरादा कर लेता है, उसक कि मैं आपकी बीवी को कुछ नहीं कह रहा हूं अल्ला उनको हिदायत दे उनको कामियाफ करें उनको शेक बिदत गुमराही से बचाए आमीन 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 लेकिन प्रेजन टाइम पर तो वह मतलब इतनी उसमें फसी हुई है कि उसको निकालना पर जरूरी है और यह आप के या उनके मसलक से बताएंगी तो मानेंगी या आप उनको अराम से प्यार से पट्टी पढ़ाएंगे तो मानेंगी या उनको शॉपिंग करवाएंगे कि आओ बेभी तुम्हा नया सूर दिलवा दे लेकिन वादा करो कि अल्ला के लावा किसी और को सजदा नहीं करोगी अगर इस टाइप से मान जाती है तो भी ठीक है अब वह की उप और बीवी का मॉन क्या है म अधासर में माबाप होते है दजर्रा साम बाहत आ जाना चोड़ करता है- कि रसूल के पास क्या करोगी रहके और वो जब चक रख रहा है रखो वनना उसको छोड़ के आ जाना हम जानते यह अधिकतर लोग असल माबाप इसलिए आजकल अपनी बेटियों को पढ़ा रहे हैं और लिखा रहे हैं वो तालीम के लिए नहीं कर रहे हैं वो इसलिए कर रह है कि जौ बेटी मैंने मैंने तुमको उसके पल्ला ताला ने तुमा जोड़ा बना के भीजा था हमारे जरियत हमने उसके उसके सब तुमाई शादिय करवा दी अब तुम उसके निकाह में हो अब जैसा वो कहें वैसा करो तो यह माबाप को तालिम देना चाहिए लेकिन बहुत बिगाडा आगिया जी ने तुमारी तुमारी वेश्या लोग बटाना के लिए और शेखर आप जाते हैं तुमारे लोग तुमांग में जाते हैं और सब्सक्राइब को तुमारे लेएं लुग ट्रवार बड़ा शुए हुए आपको तपही हैं उसके बाड़े लड की है इसलिए नहीं की है माब आपने लाक प्यार के पाला इसको बनाइद गरा नहीं की मैंने का यह जश्मंदर से जमाद में जाएगी तो उसके पाई नहीं है ऐसा करो कि हमारे घर के छोड़ के हूँ जमाद में नहीं जाने जाएगे क्योंकि जी मुझे ऐसे रहता है जिसे पूरी दुनिया में ज़्यादा सब से सटर बरेलवी हुई है अरे भाई वो नहीं हर घर का हाल है अभी मैं आपको बता रहा हूं मैं अपने भाबी किया का केस बता रहा हूं उनके मौले में एक मतलब भाई वो बरेलवी थे उन्होंने अपनी बेटी की शादी एक दिवब नहीं शरीक होए क्यों कि लड़का फला था 24 नंबर था वहावी था अब बताए अरे लड़की को क्या चाहिए लड़की को चाहिए उसका शोहर कमाता हो नेक दीनदार हो नमाजी हो उसका खर्चा उठा ले उसके ने तमीज हो तैजीब हो एखलाक हो अच्छा खांदान हो अच्छा मकान हो अच्छी दीनदारी और अच्छा नॉलिज हो समाज में इज़्दत हो लेकिन उनको क्या चाहिए उनको चाहिए मसलकि आला हज़र्त का कट्टर बरेल्वी उससे ही शादी करेंगे मतलब वो हिंदू से हात मिला लेंगे वो उनके माजाज है लेकिन किसी व लेंगे तो घर पे जाय कि अधा जो घजालक तेजहाब से अपने हाथ को दोयंगे कियर लो वहभी साथ मिला लिया तो यह सब उनके इनकी कम इनमी है All right के बात करोना अफ़ो धिको गसे ननकी व क्या चाहिए उनको भी तरीका क्या अल्लाग के नभी ने बताया? अल्लाग के नभी ने बकाइदा भाई वो डाइग्राम बना के बता दिया, आड़ी टेडी लाइन कीची और एक सीधी लाइन कीची, और अल्लाग के नभी ने का यह जो टेडी मेरी लाइन है, इन सब रास्तों पर शैतान बैठा है और जो सीधा रास्ता है तो वो मेरा एकदम राइट पाथ है उसके ओपर सीधे चलो तो अगर सब लोग मिलके आराम से बैट के प्यार मुहबबस से इटमिनान से बात कर लें कि सीधा रास्ता क्या है तो दुनिया के किसी का भी मसलफ हो वो यह अपनी जबान से उसको कहने ही पढ़ेगा कि यहां सीधा रास्ता जो भाई वो कुरान और हदीस का है तो जब कुरान हदीस वो अपने मूँ से उगल दे तब उससे बात कर लो कि यहां भया आप हमें कोई एक ऐसी हदीस पेश कर दो कि पीर बाबा के पास सज़दा करना चाहिए एक हमें हदीस पेश कर दो क कि हर नए काम से पहले फातिया पढ़नी चाहिए एक हदीस पेश कर दो कि अल्ला के नभी का बड़े मनाना चाहिए जुरूस निकालना चाहिए एक हदीस पेश कर दो कि मलब वह ग्यारवी की नियाज करना चाहिए एक हदीस पेश कर दो कि तीजा चालिसवा दसवा छटी कर आब बच्छा पैदा हो रहा है अब बात गवर सदम सुनिये गागव इनके ही इसका सिस्टम क्या है आप सुनिये मूद को से लेकें इंतिकाद तकी बिदते आपको बताए तेरे शौρ्ट पोर्ब में ठी कि बिदते तो बहुत सारी हैं हर एक एरिया के इसाब से अलग लग विदते हैं लेकर जो में माशलिये जो चल लिए वो मैं इदम शौट पॉम में आपको बता देता हूं अगर कोई बच्चा पैदा होता है तो अल्ला के नभी कहते हैं कि उसका साथवे दिन उसके बाल को तराशो और बाल के वजन के बराबर सोना या चांदी या उसके बराबर कैश को मतला भई कक्सीम कर दो तो सजदा कर दो और उसका अच्छे से नाम रखो लड़का है तो खतना कर दो तो यह तो हो गया अल्ला के नभी जिनकी आशिक बनने का दावा हो रहा है लेकिन अब क्या है नाम तो आशिक है अल्ला के नभी का काम एकदम उल्टा हो रहा है बच्चा पैदा हो रहा है तो अब क्या है वो हमारी दादी कहके गई है कि हमारे पोते के खतना जब वो पाथ साल का हो जाए तब कराना अब बा समझे, अल्ला के नभी कह रहे हैं, साथवे दिन खत्ना करना सुन्नत है, और उनकी बूरी दादी, बूरी नानी, उनकी खाला पुपू ये वसियत करके मरी हैं, कि जब भी लड़का पैदा हो तो उसका पात साल पे तुमनों खत्ना कराना, अब एक जी बताइए, अल अटमी कहेगा अल्ला के नभी बढ़े हैं, तो साथवे दिन क्यों निक खत्ना कराते हो, अपनी दादी की बात क्यों मानते हो? यह बुडीयों का दीन नहीं है, इसलाम जो है यह बुड्डियों का दीन नहीं कि बुढ्डियां कुछ भी वसियत करके चली जाए, तो इसलाम बन जाए, अब पास साल के बच्चे का खतना का इवेंट हो रहा है, पूरी दावत हो रही है, और मतलब वो आ रहा है, वो नववा आ रहा है काटने के लिए, क्या बोलते हूं उसको जर्रा आ रहा है, जर्रा काटने के लिए, ठीक, अब जर्रा काटने के लिए आ रहा है, अब उसको खतना करना है, लेकिन उसको साम तुम उसका खतना करके जाओ, तुमार जो पैसे फीसों को लो, लेकिन नहीं बिदद, अब उसका खतना हो रहा है, विचारा वो नंगा है पाट साल की उमर में, और पूरा खांदान उसको देख रहा है, तो ये क्या है, ये हमारा दीन है, अल्ला के नभी ने कहा दिये, सातव कर देते हैं, आप समझ रहे हैं, बच्चा पैदा हुआ, वो फटास्य डॉक्टरों ने बिना पूछी खतना कर दिया, अब ये बहुत सो लोग करते हैं, ने, खतना करने से ब्लेट का मतलब वो लॉस हो जाता है, ये हो जाता है, बच्चे की सिहत पैसर पढ़ेगा, कुछ नहीं, इसके scientifically इतने benefit हैं, इतने benefit हैं, जिसको मतलब वो गिनाया नहीं जा सकता, लेकिन हम लोग किस लिए करते हैं, अल्ला के नभी ने कहा है, हमारे इसलाम की सुननत है, अब ये तो बच्चे की पैदाइस की हो गई, अब आते हैं शादी के उपर, अब आते हैं शादी के तो लड़का लड़की एक दूसरे को देख लें, लेकिन कैसे देख लें, वो एक आदमी साथ हो महरम उनके, एक दूसरे को देख लें, पसंद कर लें, उसके बाद जिस भी बुनियाद पर उनको शादी करनी हो, खानदान की बुनियाद पर, मालदारी की बुनियाद पर, दीनदारी की बुनियाद पर, पढ़ाई पर, एजूकेशन पर, लेकिन अल्लग के नभी ने कहा कि, ऐ नौजवानों, तुमारे हाथ कामिलूत हो, तुम दीनदारी देखो, तो दीनदारी आजकर कोई नहीं देख रहा है, आजकर लोग दीनदारी के नाम से देख रहे हैं, मा जंदारी तो एक मरला वो बहाना है घर में गुछनेगा अब सुनिये